ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, स्वागत है एक बार फिर Bankers Adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। एक पता मेरे पास ना दो चैनल है, जिसको नहीं पता उसके मैं बता दूं, हमारे पास, मेरे पास पर्टिकुलरली दो चैनल्स हैं। तो एक क्लास मैं यहाँ पर लेता हूँ सिक्स फोर्टी फाइव ए एम पर, फिर इसके बाद मेरे पास एक घंटे का ब्रेक होता है, उसके बाद मेरी क्लास होती है नाइन ए एम पर। तो कई बार ऐसा हो जाता है, आपने भी नोटिस किया अगर पीपीटी में यहाँ पर कभी पंजाबी लिखी आ जाती है, वहाँ पर कभी पीपीटी में हिंदी चली जाती है। अभी जैसे यहाँ पर मैंने पंजाबी में स्टार्टिंग करने लग गया था, वहाँ पर कई बार होता है हिंदी में स्टार्टिंग हो जाती है। तो <laughs> दिमाग को यार बड़ा थोड़ा सा वो हो रहा है, थोड़ी सी स्टार्टिंग है ना अभी, थोड़ा सा नूडल सा बना हुआ, बट ठीक है, चलता है यार। सभी को नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय श्री राम, हर हर महादेव। स्वागत है सभी का एक बार फिर से Bankers Adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है गगन। अरे आ गया आ गया आ गया। चलिए फिर शुरू करते हैं फटाफट फटाफट बिना कोई टाइम वेस्ट किए। कल का सबसे बड़ा Current Affairs सुनोगे? मैं क्या सुनूंगा, आपने देख ही लिया होगा, जो लोकसभा में लोग कूद कर आ गए थे दो, है ना। क्या नाम है लड़के का? लड़की का नाम है नीलम आजाद, लड़के का नाम है सागर, है ना। यूपी का आधार कार्ड है उनके पास, और अंदर वालों का तो खैर अभी पता ही नहीं लगा, सिर्फ बाहर वालों का पता लगेगा। तो हाँ, टोटल चार लोग थे जिसे नहीं पता। दो लोग थे अंदर गए थे, जो आपने वीडियो देखी हो, कूदते फांदते हुए गए थे, है ना। लेकिन दो लोग बाहर थे, उनके हाथ में भी गैस के कैंस वगैरह थे, रंग बिरंगे रंग बिरंगे गैस के कैंस। होली बना दी भैया उन्होंने पार्लियामेंट के बाहर। और लेकिन शर्मनाक बात यह है कि जिस दिन तेईस दिसंबर को पार्लियामेंट में अटैक्स हुए थे साल दो हज़ार एक में, पार्लियामेंट में अटैक्स हुए थे साल दो हज़ार एक में, उसी की कल एनिवर्सरी थी। कल सेशन लगने से पहले उन शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई थी, और कल भी इतना बड़ा सिक्योरिटी में लैप्स हुआ है, इतनी बड़ी आनाकानी जो भी हुई है, तो जवाब तो मिलेगा, देखते हैं क्या होता है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना पहले Current Affairs. आपको पता है शुरुआत किससे करेंगे, डेज, डेट और थीम से। तो आज है दोस्तों 14 दिसंबर, और 14 दिसंबर को क्या है, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे। अरे तो सभी को पता है यार, सभी को घर वाले भी बोलते हैं कि नहीं बेटा जाके रूम से बाहर आ गया तू जा जाके वापस पंखा बंद करके आ, एसी क्यों चलाया हुआ है फालतू में, एक घंटा चला के बंद कर दिया करो, बिजली बचाने के लिए एनर्जी कंजर्वेशन डे। स्कूल में आपके पास वो भी होते होंगे ना पोस्टर कंपटीशन, मतलब मेरे स्कूल में तो होते थे, पोस्टर्स बना रहे होते थे हम कि कैसे हम एनर्जी को कंजर्वेट कर सकते हैं, reduce, reuse, recycle, wind energy use करते हैं, लाइटों को बंद कर दो, सोलर एनर्जी यूज करते हैं। तो वही है। तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस हर साल 14 दिसंबर को मनाया जाता है ताकि ऊर्जा संरक्षण के महत्व पर संदेश फैलाया जा सके और ऊर्जा दक्षता, ऊर्जा दक्षता का मतलब conserving energy and to showcase achievements of the nation in energy efficiency and conservation की हम लोग कैसे एफर्ट्स कर रहे हैं इंडिया में एनर्जी को कंजर्व करने के लिए, बेसिक सी बात है, है ना। तो और देखें आ, कल का 14 दिसंबर के दिन राष्ट्रपति जो है नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन Awards भी देती है, national energy efficiency innovation award भी देती है और नेशनल पेंटिंग कंपटीशन भी होता है। तो सब बड़ी बड़ी मतलब ऐसे किस किस आदमी ने कुछ बड़ा काम किया हो कि भैया बिजली बचाने के काम किया है इसने एनर्जी से। तो हाँ, आपको बता दूं इन चीज़ों से भी ग्रीन हाउस इफेक्ट पड़ता है। आप अगर एसी छोड़कर आगे चलता हुआ, एसी में क्या होता है, एसी से निकलते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सुना है स्कूल में सीएफसीज हम पढ़ते थे। फ्रिज, फ्रिज से निकलता है सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। आजकल आ रहा है, आजकल उस पर लिखा नहीं आता, स्टार्स लगने लग गए हैं। क्यों लगने लग गए हैं आजकल वो कि थ्री स्टार है ये वाला एसी, ये फाइव स्टार है ये वाला एसी, मतलब ये उतना कम बिजली लेगा, ये उतनी कम पोल्यूशन करेगा, उतना कम ग्रीन हाउस गैसेस, वो सारी चीजें। तो आज के दिन ये अवार्ड भी दिए जाते हैं और थीम, थीम इसकी कोई होती नहीं। तो भैया 10 दिसंबर से हम इस हमने रेगुलर करना लगे हैं, तो इसको रोज रिवाइज करेंगे। 10 दिसंबर को सेवेंटी फिफ्थ ह्यूमन राइट्स डे और साथ ही नोबेल प्राइज डे। 11 दिसंबर को यूनिसेफ का स्थापना दिवस और साथ ही इंटरनेशनल माउंटेन डे, और 12 दिसंबर को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे, और 13 को कुछ ना होकर 14 दिसंबर को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे। ठीक है, चलो अब आप करते हैं क्वेश्चन आंसर शुरुआत। पहला क्वेश्चन, भजन लाल शर्मा ये बन चुके हैं मुख्यमंत्री, चौदहवें मुख्यमंत्री किसको रिप्लेस कर कर बताएं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मैंने कल, अगर आप टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं, मैंने एक ट्रिक बताई थी। तो ना एक जगह है, आपको मैं ट्रिक बताऊं, ट्रिक आपको मैं सेंड कर ही देता हूं, यहां पर इस बोर्ड पर सेंड करता हूं, देखना। आ, कोई अगर चंडीगढ़ अंबाला की साइड से हो तो वहां पर ना एक जगह है जिसे कहा जाता है लालड़ू। पता नहीं आप लोगों को नहीं पता होगा ऑब्वियसली। तो एक छोटा सा शहर है चंडीगढ़ के पास जिसे कहा जाता है लालड़ू। तो मैंने पांचों स्टेट्स की सीएम्स के नाम याद रखने की ट्रिक बनाई है, ठीक है। इसका जवाब क्या है? बिल्कुल ठीक है, अशोक गहलोत हो जाता है। तो आपको ट्रिक बता दूं पहले, तो दिख रहा है अगर आपको, तो भजन सुनते हुए, भजन सुनते हुए यानी कि भजन लाल शर्मा, रेवड़ी खाते हुए, रेवड़ी हमने बता दिया कि रेवंत रेड्डी, भजन सुनते हुए रेवड़ी खाते हुए लालडू जा रहे थे विष्णु और मोहन, ऐसे बनाया था। मतलब अब देखिए हर चीज तो मैं आपको स्पून फीड कर नहीं सकता, आप छोटे से बच्चे तो हो नहीं, है ना, हर चीज आपको स्पून फीड नहीं की जा सकती, आप छोटे छोटे बच्चे तो हो नहीं। तो हाँ, स्टेट्स आपको थोड़ा बहुत याद में रखना है, बट आपको नाम मैं याद करवा दूंगा। कैसे, ये देखो, भजन, भजन से कौन होगा भैया? भजन लाल शर्मा। भजन करते, अरे करते हुए रेवड़ी, रेवड़ी से हो गया क्या? रेवंत रेड्डी। रेवड़ी खाते हुए। लालडू, मैंने बताया आपको जगह है, लालडू कौन है? लालडू होमा। लालडू जा रहे थे कौन कौन? विष्णु और मोहन। विष्णु कौन है? विष्णु देव साई जो कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं, और मोहन कौन है? मोहन यादव जो कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। तो भजन लाल शर्मा राजस्थान, रेवंत रेड्डी तेलंगाना स्टेट, लालडू मिजोरम, विष्णु देव साई छत्तीसगढ़ और मोहन यादव हो जाते हैं मध्य प्रदेश के। तो देखो आपको नाम क्योंकि याद रखने जरूरी है, क्योंकि नए नाम है सभी। मैंने भी नहीं सुने इन लोगों के नाम, आप लोगों ने भी नहीं सुने, आपके आप छोड़ो पूरा देश हैरान है कि किन लोगों को इन्होंने मुख्यमंत्री बना दिया, इतने नए चेहरों को। इसलिए नाम आप याद रख, मतलब स्टेट आप याद रखें, नाम मैं याद करवा दूंगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो किसी को लेना अगर पीपीटी में नहीं आएगा ये। चलिए बहुत बढ़िया। तो भजन लाल शर्मा जी बन चुके हैं नए राजस्थान के चौदहवें मुख्यमंत्री। अशोक गहलोत को मिस, आ, मिस करके कह रहा हूं मैं, रिप्लेस करके। मिजोरम के जोरमथंगा पहले थे, अब लालडू होमा। छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल पहले थे, अब विष्णु देव साई। और एमपी के शिवराज चौहान पहले थे, अब मोहन यादव। तो ये है भजन लाल शर्मा, ये संगानेर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से इनका हलका जो है वहां से खड़े हुए थे। कमाल की बात है, कल हम बात कर रहे थे, याद है आप बोल रहे थे कि सर पहले अटेम्प्ट में बन गए। जस्ट इमेजिन पहले अटेम्प्ट में आपने पीओ का पेपर पास किया और आपको सीधा SBI का एमडी बना दिया जाए। कैन यू इमेजिन? नहीं ना, इन्होंने भी नहीं किया था भैया, इन्होंने भी नहीं इतना सोचा था। पहली बार इलेक्शन लड़े हैं, पहली बार ये एमएलए बने हैं और पहली बार में देख रहे हो आप <laughs> किस्मत हो तो ऐसी है ना। चलो तो हाँ, फिर एमएलए दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा यहाँ के उप मुख्यमंत्री बने हैं। फिर हमने पढ़ा था इनको ओथ कौन दिलाता है, यानी गवर्नर कौन है, कलराज मिश्रा, और किसे रिप्लेस किया, इंडियन नेशनल कांग्रेस के अशोक गहलोत को। चलिए अगला, तो ये हमने कर लिया था, बार बार नहीं जाएंगे, बोर हो जाओगे आप लोग भी ना। चलो, नमो ड्रोन दीदी योजना के तहत कितने महिला स्वयं सहायता समूहों को कृषि ड्रोन प्रदान किए जाएंगे? हमने पढ़ा था नमो ड्रोन दीदी स्कीम, जिसमें वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को ड्रोन्स दिए जाएंगे एग्रीकल्चर और उससे जुड़ी हुई चीजों के लिए कि आप है ना 80% अप टू 8 लैक्स, याद है? तो कितनी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को, तो इसका जवाब हो जाता है 15,000 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को। और हमने कल बहुत ही बढ़िया तरीके से पढ़ा था इसके बारे में सारा। और अब आगे से बढ़ने से पहले एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे। मतलब कह रहे सर ओह लाइक करना था, हम तो सर आपके बोलने की वेट कर रहे थे। अब सारे बच्चे जो भी स्कूल में जाते थे करते थे ना, yes ma'am, yes sir, present sir, तो वो प्रेजेंट सर सभी लगा दो बच्चे, एक बार अपना अपनी हाजिरी लगा दो सभी बच्चे। चलो तो भैया 15,000 वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को ट्रेन किया जाएगा कि सीधी सी बात है आपको दिया जा रहा है अगर तो बिल्कुल लो, 80% तक की सब्सिडी मिल रही है, अस्सी आठ लाख तक की। और ये कौन हेल्प करेगा? किसान समृद्धि केंद्र हेल्प करेंगे इसमें सेटअप करने में। अगला विनबैक्स नाम की एक्सरसाइज है, ये इंडिया और वियतनाम के बीच हुई। कहां पर? इस एक्सरसाइज की शुरुआत साल 2018 में हुई थी, ठीक है। फिर एक साल वियतनाम में, एक साल इंडिया में, एक साल वियतनाम में, एक साल इंडिया में, ऐसे करते हैं। इस साल की बात करें, एक्सरसाइज हुई वियतनाम की कैपिटल जो कि है हनोई। ध्यान रखेंगे, ये हुई वियतनाम की कैपिटल जो कि है हनोई, वहां पर हुई। इसमें आपको और पढ़ने की जरूरत नहीं है कि एक्सरसाइज में क्या होता है। एक्सरसाइज में आपने आपस की कोऑर्डिनेशन को चेक किया जाता है। तो यही चीज हमने पढ़ी थी। फटाफट आगे चलते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। पिछले दो तीन महीनों में जितनी भी कोई भी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हुई है उसका पूरा चिट्ठा आपके सामने है। पेपर में जनरली चीज पूछी क्या जाती है, इस ध्यान दो। अब संप्रीति लिखा है, अब संप्रीति के बारे में क्या सवाल बनता है? पहला तो संप्रीति है एक्सरसाइज का नाम, किस किस के बीच हो रही है? सर इंडिया और बांग्लादेश के बीच हो रही है। किस किधर हुई? सर मेघालय में हुई। और चौथा सवाल बनता है बेटा कि कौन सा एडिशन था, तो लिख दिया मैंने ग्यारहवां एडिशन था। अगर किसी का मेंशन नहीं है मतलब इन्होंने खुद भी नहीं बताया कि कौन सा एडिशन था। जैसे कि विनबैक्स, विनबैक्स इन्होंने 23 लिख दिया। अब अगर आप काउंट करना चाहे कि हाँ सर 2018 से शुरू हुई तो 18, 19, 20, 21, 22, 23, अब क्या पता कोविड वाले साल ना हुई हो, नो आइडिया। तो हाँ, जिसमें एडिशन नहीं लिखा हो उसे मत याद करें। बाकी ये सारा का सारा है और आपका भाई ने आपके लिए बनाया हुआ है, आपको टेंशन नहीं लेनी है, पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। चलिए चलिए, हाँ जी, तो ये प्रधानमंत्री इनके फान मिन चिन, राष्ट्रपति वो वान। नेक्स्ट, राष्ट्रपति मोदी जी ने, सॉरी राष्ट्रपति माफ कीजिएगा, प्रधानमंत्री मोदी जी ने दुनिया के सबसे पॉपुलर लीडर का टाइटल जीता है। 76% की अप्रूवल रेटिंग है मॉर्निंग कंसल्ट के सर्वे की। सेकंड नंबर पर कौन है? कल जो मैंने आपको लिस्ट दिखाई थी वो थोड़ी सी गड़बड़ थी, तो आज मैं update कर कर लेकर आया हूं, क्योंकि जिस मॉर्निंग कंसल्ट सर्वे, ये जो वेबसाइट है, ये वेबसाइट है पेड, ये वेबसाइट है पेड। मैं आपको दिखाऊं तो कल मुझे बहुत ही षड्यंत्र से मुझे, मैंने स्क्रीनशॉट लिया है, आपको मैं एक बार दिखाना चाहूंगा। बड़े षड्यंत्र रचाकर मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। तो मॉर्निंग कंसल्ट अप्रूवल रेटिंग, तो गाइज ये है वेबसाइट। तो इसमें एक बार को आपको दिख जाएगा कि अरे तो लोड हो गई। अब देखना लोड हो गई अभी, ये आ गया ये। तो ये है दोस्तों पेड। <laughs> तो बड़ा ही मुश्किल से मैं, क्योंकि वेबसाइट्स पे अगर आप जाएंगे, ये देखिए ये आ गया अभी, इतने में स्क्रीनशॉट लेने लगता था, इतने में आ जाता था ये। ये है पेड। तो मैंने बहुत ही षड्यंत्र रच के मुश्किल से ये निकाला है। तो फर्स्ट नंबर पर मोदी जी हैं, ये second third fourth fifth line से हैं। मेक्सिको के राष्ट्रपति आंद्रेस, स्विट्जरलैंड के एलेन बरसेट, ब्राजील के इनाशियो और ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी एल्बनीज। बेसिकली ये है रैंकिंग ताजा ताजा।
ये है रैंकिंग आपके सामने, ठीक है, ये वाली है असली वाली, क्योंकि मैंने कल ऐसा किया था, मैंने जब गूगल पर सर्च किया तो Hindustan Time, Times of India सबने वो छापी हुई थी, लेकिन कईयों ने पिछली रैंकिंग छाप दी थी, मैंने भी वही वाली दे दी। अब टाइम्स ऑफ इंडिया पे तो आप भरोसा कर ही सकते हो, बट टर्न्स आउट नहीं, आपको देखना चाहिए। तो मैंने वही देखा जाकर, मैं गड़बड़ है तो, तो ये है रैंकिंग, ध्यान रखेंगे। और जॉर्जिया मेलोनी भी है बे-, बेटा छठे नंबर पर आपके सामने है। तो मोदी जी, मोदी जी वाह, मोदी जी वाह। चलिए, किसने एक किताब लॉन्च की है जिसमें प्रधानमंत्री मोदी की स्पीच है, स्पीचें हैं उसमें, स्पीचेस हैं, और उसका नाम रखा है किताब का नए भारत का संवेद। वेरी इंपॉर्टेंट। किताबों के ऊपर सवाल आपको पता है बनना ही बनना है। आप चाहे एसएससी का पेपर दे रहे हो, आप बैंक का पेपर दे रहे हो, आपको स्टेट का पेपर दे रहे हो, books are an integral part. आपको मैं बोलता हूं, आप भी अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं SBI पीओ की, IBPS PO, IBPS clerk, SBI clerk, RRB, कोई भी पेपर की, बेटा बुक्स जरूर रखना अपने पास। बच्चों को अक्सर लगता है कि आजकल पता नहीं क्या हो गया कि ऑनलाइन अगर कोर्स ले लेंगे तो किताब लेने की जरूरत नहीं है, कि ऑनलाइन अगर कोर्स ले लेंगे किताब लेने की जरूरत नहीं है। बेटा ऐसा नहीं होता, बुक्स आर वेरी नेसेसरी। तो मर्जी बेटा। एनीवे, तो क्या नाम है, रामनाथ कोविंद हमारे एक्स राष्ट्रपति हैं जो, उन्होंने की किताब लॉन्च। फटाफट आगे चलते हैं। और ये कुछ किताबें थी मोदी जी ने लिखी हुई। नेक्स्ट, जेड्डा सऊदी अरेबिया में Red Sea International Film Festival में शैरन स्टोन से प्रतिष्ठित सम्मान किसने प्राप्त किया? ये जो छह नाम आप, सॉरी पांच नाम आप पढ़ रहे हैं, पांचों नाम बहुत इंपॉर्टेंट हैं, पांचों नाम को कुछ कुछ अवार्ड मिले हैं और पांचों नाम हमारे पेपर के लिए बहुत जरूरी हो जाते हैं। फटाफट बताओ जवाब क्या है इसका? बिल्कुल ठीक है, रणवीर सिंह। माइकल डगलस, इनको क्या मिला? अभी fifty fourth International Film Festival of India खत्म हुआ है, वहां पर इनको मिला है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, ये अमेरिकन है। माधुरी दीक्षित को हमें क्या मिला है? इनको स्पेशल कंट्रीब्यूशन टू भारतीय सिनेमा के लिए ऑनर किया गया है। पूरिया रहीमी सैम, ये कौन है? इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में। मेलेनी थियरी, ये कौन है? इनको बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है, ये फ्रेंच एक्ट्रेस हैं और इनकी पिक्चर का नाम था पार्टी ऑफ फूल्स। तो भैया ये भी ध्यान रखेंगे, चीजें आपके लिए लिख कर लाया हूं, revision is very important. French actress है Melanie Thierry, Party of Fools के लिए इनको अवार्ड दिया गया। पूरिया रहीमी ईरानियन एक्टर हैं, पूरिया रहीमी सैम, इनको एंडलेस बॉर्डर्स के लिए दिया गया। और हमने बात करी थी कि International Film Festival of India में सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा होता है? सबसे बड़ा अवार्ड उसे कहा जाता है गोल्डन पीकॉक अवार्ड, जो दिया जाता है बेस्ट फिल्म को। और बेस्ट फिल्म कौन सी बनी है? एक पर्शियन फिल्म बनी थी गोल्डन पीकॉक के लिए, क्या नाम है? एंडलेस बॉर्डर्स, ध्यान रखेंगे। और हाँ, इंडिया की तरफ से कोई गई थी यहां पर? जी सर, तीन मूवीज को गोल्डन पीकॉक के लिए हमने नॉमिनेट किया था। एक थी कंटारा, एक मूवी थी सना और एक मूवी थी मिरबीन, ध्यान रखेंगे।
ठीक है, इनमें से कंटारा को तो इन्होंने बाद में बल्कि स्पेशल जूरी अवार्ड भी दे दिया कि भैया मूवी बहुत ही जहर बनाई थी आपने। और कंटारा के एक्टर, डायरेक्टर, राइटर एक ही बंदा है, कौन है वो? ऋषभ शेट्टी। जैसे कल हमने पढ़ा कि यूएई ने लॉन्च किया मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम सोलर पार्क। किसने लॉन्च किया उसको? वहां के उपराष्ट्रपति, वहां के प्रधानमंत्री और वहां के राजा मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम ने किया था, राइट। चलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, आगे चलते हैं। तो रणवीर को मिला है अवार्ड, शैरन स्टोन ने दिया है सऊदी अरेबिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट फटाफट, इस पर कोई सवाल नहीं बना है। मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के नए चेयरमैन आ चुके हैं राजीव आनंद, इन्होंने रिप्लेस किया है अनल जीत सिंह को। फटाफट फटाफट आगे, कॉप 29 कहां पर आयोजित किया जाएगा? इसके ऊपर बहुत ही बड़ा मुद्दा बन चुका है पूरी वर्ल्ड में अब, कि वैसे तुम कहते हो कि आ, सीधी सी बात है कि तेल वगैरह कम यूज करो, तेल वगैरह कम यूज करो, अब तुम उन्हीं के पास, है ना, उन्हीं के पास जाकर ये बातें बोल रहे हो, उन्हीं के पास रख रहे हो ऐसे समिट जो सबसे ज्यादा तेल प्रोड्यूस करते हैं, वन ऑफ द लार्जेस्ट तेल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज, है ना। कि गुटखा खाने से कैंसर होता है, गुटखे की कंपनी वालों को बोल रहे हैं कि भैया आपको कैंप लगाना है कि कैंसर से बचो। <laughs> तो कॉप 29 कहां पर हो रहा है बेटा? बाकू, अजरबैजान में। कॉप 26 लाइन से है ये, 26, 27, 28, 29, 30, पांचों के पांचों लाइन से आपको याद रखने हैं, 26, 27, 28, 29 और 30। तो फटाफट फटाफट, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं। अजरबैजान, चलिए ये बहुत पढ़ लिया था हमने कल, जो नया बच्चा है उसे मैं बता दूं बेटा, रिवीजन हो रही है, पिछले कल के क्वेश्चन आंसर हम कर रहे हैं। कल जो डिटेल में पढ़ी थी चीजें, उसके आज क्वेश्चन आंसर फॉर्म में रिवीजन है आपके लिए, क्योंकि अगर याद रहेगा तभी तो पेपर में कुछ लिख कर आओगे। इस क्लास में होता क्या एक बार बता दूं मैं जनरली, पहले हम करते हैं पिछले क्लास के Current Affairs, यानी कि जो अभी 13 दिसंबर को किए थे। अब खत्म होने वाली रिवीजन हम आज के Current Affairs करेंगे 14 के, और क्लास के एंड में हम 12 दिसंबर को जो Current Affairs किए थे उसे पढ़ेंगे वन लाइनर फॉर्म में। 3 दिन का Current Affairs एक क्लास में, मेरी जिम्मेवारी, तुमको बस प्रकट होना है रोज। चलिए, पहली बार कब हुई थी ऐसी क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस? साल 1995 में बर्लिन जर्मनी में। इंडिया में कभी हुई? जी हाँ, कॉप 8 हुई थी 2002 में नई दिल्ली में। और अभी मोदी जी जब यहां पर गए थे, मोदी जी प्रपोजल देकर आए कि कॉप 33 भी हम करेंगे। अभी तक तो कॉप 30 का ही हुआ है, ब्राजील में होना है, 33 की बात हमने पहले ही कर दी है। चलिए, थर्टी थर्ड व्यास सम्मान, तैतीसवां व्यास सम्मान पुष्पा भारती को डैश भाषा में यादें यादें और यादें के लिए दिया गया, बताएं। तो देता कौन है? हमने बात की थी के के बिरला फाउंडेशन देती है, 4 लाख रुपए की प्राइज मनी देती है और मिला है पुष्पा भारती को। और ध्यान रखना है सबने कि व्यास सम्मान एक ऐसा सम्मान है जो केवल और केवल पिछले 10 साल में कोई भी लेखक जिसने हिंदी में कुछ लिखा हो उसे दिया जाता है, इसलिए यह दिया गया हिंदी के लिए। तो वो कौन सा है जो इंडिया की कोई भी भाषा में दिया जाता है?
इंडिया की टोटल ऑफिशियल 22 लैंग्वेजेस है, किसी को अगर नहीं पता तो वो होता है सरस्वती सम्मान, और उसके प्राइस बनी है 15 लाख रुपए। तो ये है जी पुष्पा भारती जी, और पुष्पा भारती जी को मिला थर्टी थर्ड व्यास सम्मान, किसके लिए? यादें, यादें और यादों के लिए। नहीं, यादें यादें और यादें ही हैं, यादों नहीं है। She is from Uttar Pradesh, ध्यान रखेंगे। और के के बिरला फाउंडेशन के बारे में हमने कल बातें की थी कि 1991 से स्टार्ट हुआ है ये, और 3 अवार्ड देते हैं ये, व्यास सम्मान, सरस्वती और बिहारी पुरस्कार। और कमाल की बात है, बिहारी पुरस्कार किसी बिहारी को नहीं मिलता, एक राजस्थान के लेखक को मिलता है जिसने हिंदी या फिर राजस्थानी में लिखा हो। बढ़िया है रे। चलिए, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन ने ऑफिशियली अपना 10 साल से लंबा जो पीस कीपिंग मिशन चलाया था, यानी कि शांति का मिशन चलाया था, उसे खत्म कर दिया। कह रहे भैया हमारे बस की नहीं है शांति शुंति, हमसे नहीं आ रही शांति। 300 से ज्यादा दूस अलग अलग कंट्रीज के फौजियों की वहां पर शहीद हुए हैं। और अब बोलिए भैया हम वापस जा रहे हैं। जैसे अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका की सबसे बड़ी लड़ाई बताओ मेरे को, हम अमेरिका को बहुत तगड़ा समझते हैं ना, अमेरिका की सबसे बड़ी लड़ाई बताओ, वर्ल्ड वॉर को छोड़ दो, वर्ल्ड वॉर के बाद सबसे बड़ी लड़ाई लड़ी उन्होंने अफगानिस्तान में। पिछले 20 सालों से वो अफगानिस्तान में लगे हुए थे कि अफगानिस्तान को साफ करना है, अफगानिस्तान को साफ करना है, वहां से तालिबान को भगाना है, तालिबान को भगाना है। हुआ क्या, खुद ही भाग गए, खुद भाग गए। ये है अमेरिका की सच्चाई। तो वैसे ही यूनाइटेड नेशन गए थे शांति करने, भाग गए ये भी। माली, माली एक कंट्री है जो पड़ती है अफ्रीका में, जहां पर एक्सट्रीमिज्म बहुत ज्यादा है। हिंदी में उसे बोले अगर हम आ, इस्लामिक चरमपंथी, ये बहुत ज्यादा है वहां पर। तो भैया इन्होंने भी टाटा बाय बाय कर दिया कि भैया हमारे बस की बात नहीं है। ये है अफ्रीका, आपके रेफरेंस के लिए बता दूं, यहां पर यूएई पड़ता है, ठीक है, ये इंडियन ओशन है, ये है साउथ अफ्रीका, और यहां पर पड़ता है माली। ये है अटलांटिक ओशन, इधर पड़ता है अपना अमेरिका, कनाडा वगैरह। चलिए अगला, लो भैया ये हो गए हमारे पिछले कल के करंट अफेयर की रिवीजन खत्म। 20 मिनट्स लगे, कोई बात नहीं, एटलीस्ट पेपर में 20 सवाल तो एक्स्ट्रा कर लेंगे। तो अब एक बार वीडियो को सभी लाइक कर दीजिए, बहुत सारे बच्चों ने नहीं किया, एक बार वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। और जो बच्चे SBI क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है। आपको पता है कि जनवरी के फर्स्ट वीक में पेपर होना स्टार्ट हो जाएगा, 26 दिसंबर से आपके एडमिट कार्ड्स आउट हो जाएंगे। तो उसके लिए एक fast track revision batch quant, reasoning और इंग्लिश का कल यानी कि 15 दिसंबर से शुरू हो रहा है। इस बैच में कल से शुरू हो रहा है, तीनों टॉपिक कराए जा रहे हैं आपको, 3 से 4 अंग्रेजी, 4.5 से 5.5 रीजनिंग और 7 से 8 क्वांट। प्राइस वैसे 5000 है, बट देना नहीं है इतना, आपको डिस्काउंट कोड यूज करना है वाई थ्री एट थ्री और ये पड़ जाएगा केवल 1000 रुपए का। तो किसी ने भी तैयारी करी हुई है, किसी को कंफ्यूजन है कि सर अगला मैं क्या करूं, मेरे को समझ नहीं आ रहा, लास्ट डेज में होता भी है, हम लोग फिजिटी हो जाते हैं। एक वर्ड होता है कि हमें समझ नहीं आता कि मैं पढ़ूं, मैं रिवाइज करूं, मैं टेस्ट दूं, मैं क्या दूं, हाय मेरा ये ना रह जाए, हाय मेरा वो ना रह जाए। तो उस हाय हाय से बचने के लिए आपके लिए स्पेशल बैच शुरू हो रहा है और कल से ही हो रहा है। तो ध्यान रखें, अगर एनरोल करना है, तैयारी करनी है, इस बार सोचा है कि SBI क्लियर में, SBI क्लर्क में यार एक परसेंट की भी गुंजाइश नहीं छोड़नी, आप ही के लिए ये बैच है, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं स्पोर्ट्स से। ये तो बेटा कल करवा देना था कल, लेकिन तुम आपको पता है कितनी बड़ी पीपीटी हो गई थी। तो एनीवे देखो, हाँ एक और चीज, मुझे बच्चे बोलते हैं कि सर उस वाले फलाने वाले सर ने आज ये वाला करंट अफेयर करा दिया, आपने ये कराया नहीं। उस फलाने वाले सर ने आज ये करंट अफेयर कराया, आपने कराया नहीं। बेटा हम डेली के कम से कम अप्रोक्सीमेट नहीं तो पंद्रह के नियर अबाउट करंट अफेयर करते हैं। अगर पंद्रह नहीं करते तो दस से बारह करते हैं, लेकिन हम डिटेल में करते हैं। और पेपर आपको पता है आजकल कैसे आ रहे हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो वन लाइनर वालों से वैसे ही बोलूंगा बच्चों, ठीक है, और भरोसा रखो, बस इतनी मैं बात बोलूंगा। मेरे पास आ रहे हो, आपको भरोसा मेंटेन करके रखना पड़ेगा। करंट अफेयर हो सकता है एक दिन लेट हो जाए, मेरी पीपीटी बनी होती है, लेकिन क्योंकि करंट अफेयर इतना सारा हो जाता है कि वो एक दिन में हो ही नहीं सकता। समझ रहे हो बात मेरी? तो ये टेंशन मत लेना, बस ये बात बोल रहा हूं मैं। तो जवाब क्या है, सॉरी जवाब कह रहा हूं, पहला क्या है, ऑस्ट्रेलियन ट्रेविस हेड, जिसने इंडिया को हराया फाइनल में, इंडिया को ही हराया भैया, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने तो हराया नहीं, अकेला ही हरा गया। तो ऑस्ट्रेलियन ट्रेविस हेड है, इसको ICC player of the month का अवार्ड दिया गया है नवंबर 2023 के लिए। आपको पता ही है वर्ल्ड कप में क्या महारत दिखाई है इस लड़के ने। दूसरा मिला है बांग्लादेश की नाहिदा अख्तर को नवंबर महीने के लिए। तो भैया पेपर में क्वेश्चन आता है, बहुत आ जाता है वाला क्वेश्चन। तो सर कितने याद करें? अगर आपका पेपर मान लीजिए मार्च में है तो उससे पिछले छह महीने में आ जाइए। छह महीने उसके कौन से हो गए? सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये छह महीने आपको याद रखने हैं। वैसे मैं आपके लिए पूरा टेबल लेकर आया हूं जनवरी 2023 से लेकर, लेकिन आपको याद कितने रखने हैं? अगर आपका मार्च में पेपर होता है तो भैया सितंबर, अक्टूबर और अभी नवंबर का हमने पढ़ा ट्रेविस हेड और नाहिदा अख्तर, ये ध्यान रखेंगे। आप सभी से क्वेश्चन है, हर बार मैं पूछता हूं जब भी मैं प्लेयर ऑफ द मंथ करवाता हूं। पहली बार प्लेयर ऑफ द मंथ जब शुरू किया था आईसीसी ने साल 2021 में दिया किया था, तो उसमें पहली बार जो लड़की थी, लड़की तो बनी थी साउथ अफ्रीका की शबनम इस्माइल। पहला लड़का कौन था जिसे ICC player of the month का अवार्ड दिया गया था? बताओ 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 बताओ। पहला लड़का कौन था, पहला क्रिकेट प्लेयर कौन था जिसे ICC player of the month? बहुत बढ़िया, ए ए के, वो था ऋषभ पंत। और पहला और इकलौता इंडियन प्लेयर कौन है जिसे ICC player of the month दो बार मिल चुका है मेल में, लड़कों में? पहला और इकलौता player of the month India से मेल जिसको ICC player of the month दो बार मिल चुका है, तो वो भी है none other than Shubman Gill. ठीक है, शुभमन गिल, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसी साल जनवरी में भी मिला था शुभमन को और इसी साल सितंबर में भी मिला है शुभम को ICC player of the month का ये अवार्ड। रखनी है बात को ध्यान। ये सारा का सारा सभी को समझ आ गया?
आ गया हो गया तो सारा का सारा है ना। तो चलिए एनीवे अगला तो एक रिटायरमेंट है, असाद शफीक, इन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस कर दी from all forms of cricket. मैं ये बोलने वाला था कि भैया आपने शुरू कब की थी, मतलब लिटरली मैंने, मैं नहीं जानता इनको, मैंने पहली बार नाम सुना है इनका, क्रिकेट में फॉलो करता हूँ लेकिन नाम नहीं सुना था मैंने इनका, बट चलो एनीवे। तो ये रही बेटा सारी रिसेंट की रिटायरमेंट्स, और बस आपके भाई ने आपके लिए टेबल बनाया हुआ, आपको टेंशन नहीं लेने का, जब भी याद करेंगे आपके सारा के सारा सामने आपके ऐसा लिखा मिल जाएगा। चलिए तो यार ये बड़ी कंट्रोवर्शियल सी news है। अब इंडिया और साउथ अफ्रीका की सीरीज चल रही है, जिसको नहीं पता, जी हाँ इन्होंने फिर से खेलना शुरू कर दिया, साउथ अफ्रीका जा चुके हैं ये लोग। तो टी ट्वेंटी की सीरीज चल रही है। हिंदुस्तान टाइम्स का टाइटल डलता है कि सूर्य कुमार यादव ने विराट कोहली का रिकॉर्ड बराबर कर दिया। टाइम्स ऑफ इंडिया टाइटल डालता है कि सूर्य कुमार यादव ने विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ दिया। और जब मैं खोल रहा हूं वहां पर कुछ और ही चला हुआ है। तो अब पढ़ते हैं news क्या है। तो बोला कि सूर्य कुमार यादव सबसे तेज भारतीय बल्लेबाज बन चुका है इतिहास में, 2000 टी ट्वेंटी रन बनाने वाला, breaking the record of Virat Kohli. But कमाल की बात पता क्या है? कमाल की बात यह है दोनों ने 56 पारियों में किया, किसे? 56 इनिंग्स में किया। कह रहे फिर सूर्य कुमार यादव ने रिकॉर्ड कैसे तोड़ा? My point same मेरा ये क्वेश्चन था। तो आगे बताया उन्होंने कि सूर्य कुमार यादव को 59 मैचों में 56 पारियां लगी थी, लेकिन विराट कोहली को 60 मैचों में 56 पार, पारियां लगी थी। मैं कहा बे यार। तो एनीवे आप ऐसे ध्यान रखेंगे, ये Times of India Hindustan Times के बीच में हम नहीं लड़ते। प्रॉब्लम बस यही थी कि दोनों को छप्पन छप्पन पारियों में इनको 2000 रन हुए इन दोनों के पूरे, लेकिन स्काई को 59 मैच लगे थे, लेकिन कोहली को 60 मैच लगे थे। तो <laughs> हम इसको काउंट क्या करेंगे, इन दोनों को बोलेंगे कि दोनों के जॉइंट फास्टेस्ट है, ठीक है। ये मैं स्पेशल लेकर आया हूं आपके लिए, स्पेशल लाया हूं आपके लिए लिखकर कि आप अगर news देखेंगे तो news में कुछ कुछ चला हुआ है। अब आपको दिखा भी देता हूं, हमारे पास तो डिजिटल बोर्ड है, हम कौन सा उन्नीस सौ चौरानवे में जी रहे हैं। तो सूर्या कुमार कोहली, ठीक है, सूर्य कुमार कोहली। अब देखो दो news आपके सामने, सूर्य कुमार यादव ने क्रॉस किया 2000 रन, विराट कोहली का रिकॉर्ड बराबर किया। सूर्य कुमार यादव ने विराट कोहली का रिकॉर्ड बराबर किया। अब हिंदुस्तान टाइम्स की लाइन क्या है, सूर्य कुमार यादव ने कोहली का रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या, क्या कराएं। लेकिन अंदर जब खोल के पढ़ रहे तो वही है कि दोनों ने 56 56 पारियों में 2000 रन पूरे किए। इसके लिए सूर्य कुमार यादव को लगी थी 59 मैचेस और कोहली को लगे हैं 60 मैच। ये है कॉमेडी।
है ना। ये है कॉमेडी वाली चीज़। अब अब ये तो वैसा सरकारी भी नहीं होता कि मोदी जी की टीम अपलोड कर रही है कि भैया कोहली ने करे कि इसने करे, तो ये है। तो ध्यान रखेंगे जॉइंट फास्टेस्ट हैं ये और कोहली जॉइंट थर्ड फास्टेस्ट हो चुके हैं 2000 टी ट्वेंटी रन बनाने वाले। इनसे आगे कौन है? बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान, जिन दोनों ने 52 52 पारियों में किए थे। हम क्योंकि काउंट करते हैं पारियों को, इनिंग्स को काउंट किया जाता है। तो पहले और दूसरे नंबर पर बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान, और तीसरे नंबर पर विराट कोहली और सूर्य कुमार यादव 56 56 इनिंग्स। ठीक है, नहीं मेरे को दिखाना जरूरी है ना, आपको बोलेगा सर को आपको पता ही नहीं, आपने रिसर्च नहीं करी। बेटा रिसर्च करी है, अब हेडलाइन को देखो, आप कहां पर जाओगे आप, है कि नहीं। अग्रिका गुड मॉर्निंग सर, मैं आपकी वीडियो रिकॉर्डेड देखती हूँ डेली, आज फाइनल लाइव हूँ। Thank you so much Agrika. यार फिर एक बार शेयर भी कर दिया करो यार, और एक बार लाइक भी कर दो सभी यार, ऐसा तो मत करो यार, दिल से बुरा लगता है यार, हैं, लाइक कर दिया करो यार। चलो आगे चलते हैं। एक और स्पोर्ट्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट, तो इंडिया की अश्विनी पोनप्पा और तनीषा क्रास्टो ये दोनों जीत चुकी हैं women doubles title at Guwahati Masters badminton tournament. Important चीज क्या आती है, सीधी सी बात यही आती है कि इन्होंने किसको हराया होगा। तो लो चलो खुद पढ़ो एक बार, Ashwini Ponnappa and Tanisha Crasto second seeds थी, यानी कि इनको सेकंड रैंकिंग दी गई थी यहां पर। तो यहां पर इन्होंने हराया किनको, ताइपेई की। ये ताइपेई कौन सा देश है मुझे बताएगा कोई? यार ये ताइपेई कौन सा देश है बता दो कोई मेरे को। वो ये नया देश सुन रहा हूं मैं कोई ताइपेई करके, किसी को आइडिया इसके बारे? तो बेटा ताइवान की टीम ना खेलती नहीं है, बस ताइवान की टीम खेलती है लेकिन ताइवान को ना नाम नहीं देने ले, रखा, रखने देते अपना, क्योंकि उसके ऊपर चाइना की हुकूमत है। तो ताइवान खेलती है चाइनीज ताइपेई के नाम से। तो ध्यान रखेंगे अश्विनी पोनप्पा और तनीषा क्रास्टो ने, ये ताइवान ही है ताइपेई, सुंग शुओ यून और यू चिन हुई, इनको हराकर बैडमिंटन का डबल्स का टूर्नामेंट जीत लिया। चलिए अगला। <laughs> तो बेंगलुरु में शुरू होगी पुरुष वॉलीबॉल क्लब विश्व चैंपियनशिप। एक्चुअली ये शुरू होकर बेटा खत्म भी हो चुकी है, तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, तो एफ आई वी बी, इसको अगर आप फ्रेंच में पढ़ना चाहें तो फेडरेशन इंटरनेशनल डी वॉलीबॉल, आप अंग्रेजी में पढ़ें तो men's volleyball club world cup championship, ये कोरामंगला इंडोर स्टेडियम बेंगलुरु में हुई थी। अब जैसे फुटबॉल वर्ल्ड कप होते हैं ना, एक होता है फीफा वाला और एक होता है क्लब वर्ल्ड कप जिसमें Real Madrid, Barcelona, Manchester United ये सभी खेलती हैं, और एक होती है टीम वाला जिसमें अर्जेंटीना जीती थी फ्रांस को हराकर। तो वैसे ही वॉलीबॉल का भी ये था क्लब वर्ल्ड कप, और ये पहली बार भारत में खेला गया क्लब वर्ल्ड कप, ठीक है, पहली बार भारत में खेला गया। ऑल ओवर एडिशन इसका अठारहवां था, लेकिन इंडिया में पहली बार खेला गया। तो आओ इसके बारे में पढ़ते हैं। तो वही लिखी है चीजें, ओवरऑल 18वां एडिशन है, लेकिन भारत में पहली बार आयोजित किया गया, कहां पर? बेंगलुरु में। अब जीता कौन है? तो ये देखो, सर सिकोमा पेरुगिया करके टीम है एक इटली की, इन्होंने अपना दूसरा टाइटल जीता है, किसे हराकर? इटाम्बे मिनास को हराकर। नाम अजीब है, जी हाँ, तो वही मैंने तभी आगे लिखा है, सर सिकोमा पेरुगिया ये टीम है इटली की, और इटाम्बे मिनास ये टीम है ब्राजील की, फाइनल में हारे। अब अपने लिए क्वेश्चन क्या बनते हैं, यही एडिशन कौन सा था, इंडिया में कौन सी बार हो रहा है और हुआ कहां पे, कौन जीता सर सिकोमा पेरुगिया, किसे हराया इटाम्बे मिनास को, और इंडिया को किसने रिप्रेजेंट किया था? तो दोस्तों अहमदाबाद डिफेंडर्स ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था, अहमदाबाद डिफेंडर्स ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। आपको मैं बता दूं छह कंट्रीज थी, सॉरी छह क्लब्स थे इसके अंदर, और इंडिया की बहुत ही मतलब बड़ी अच्छी हमने परफॉर्मेंस नहीं करी। एक मिनट दो, मैंने स्क्रीनशॉट भेजे हुए हैं, ये थोड़ा सा शो होने में टाइम लगा देते हैं, इंटरनेट हमारा थोड़ा सा ज़्यादा तेज चलता है। <laughs> एक मिनट दोस्तों, हाँ तो ये रहा, ये देखो, तो ये है छह टीमें यहां पर आई थी। पहला आप देख सकते हैं इटली की सरसिकोमा, दूसरे पर ब्राजील की इटाम्बे, तीसरे पर जापान की संटोरी, चौथे पर टर्की की हाल्क बैंक, पांचवें पर ब्राजील की साडा क्रूजियो, और छठे नंबर पर रही है इंडिया की अहमदाबाद डिफेंडर्स। तो इसको ध्यान रखेंगे, वेरी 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 इंपॉर्टेंट चीजें। और इसी के साथ चलते हैं हम अगले सवाल की ओर। अगला सवाल, अगला नहीं, अगला करंट अफेयर आएगा नेशनल, और कल की सबसे बड़ी National News कौन सी थी वो बताऊंगा। पहले एक बार 100 लाइक कर दो, अब तो 100 लाइक तो मांग सकता हूं मैं आपसे, हैं, बस इतना सा ख्वाब है, ख्वाब तो वैसे बहुत है लेकिन फिलहाल यही है इस क्लास में। तो पहला करंट अफेयर कल का सबसे बड़ा आप सभी को पता है, ये जो लोकसभा में हुआ, ये जो बंदा देख रहे हैं आप कूदता फांदता हुआ आया, ये टेबल पर टेबल कूदता हुआ आया, और फिर उसके बाद एमपीज ने इसको घेर लिया, फिर इसको मारा भी, पीटा भी, कूटा भी। लेकिन हाँ, अब इंडिया में इतनी बड़ी चीज होनी बहुत ही शर्मनाक बात है, वो भी लोकसभा में होना, और वो भी किस दिन, दिसंबर 23 के दिन, जिस दिन 2001 का जो पार्लियामेंट में अटैक्स हुए थे जिसमें 6-7 लोग शहीद हुए, तो उन्हें श्रद्धांजलि दी गई, ऐसी वहां पर सिक्योरिटी थी। तो काफ़ी शर्मनाक बात, काफ़ी डरावनी बात। जाते जाते वो नारे लगा रहे थे कि संविधान को बचाओ, संविधान को बचाओ, जय भीम, ऐसी हाय हाय, ये नारे लगा कर गई हैं वो लड़कियां, क्योंकि नाम दो के ही पता लगे अभी, सागर शर्मा और नीलम यादव जो कि बाहर थे। तो आओ इसके बारे में पढ़ें। तो दो अनआइडेंटिफाइड मैन लोकसभा की दर्शक दीर्घा से कूदकर दो अज्ञात लोगों ने हंगामा किया और सदन की कार्यवाही स्थगित करनी पड़ी। आपको बता दें, अब इन्होंने ना उसके बाद कर दिया कि जो भी लोग अंदर जाते हैं, आप देखिए पहले तो आप जा नहीं सकते जब लोकसभा का सेशन चला हुआ है, अगर आप जाना चाहते हैं आपके पास स्पेशल पास होने चाहिए, और स्पेशल पास कोई एमपी देता है आपको सैंक्शन करके।
पास एमपी देता है। और जब पता लगा तो मैसूर के एक एमपी है, उनके द्वारा, बीजेपी के एमपी थे, उनके द्वारा सैंक्शन किए हुए पास थे। ये तो बहुत बड़ी षड्यंत्र है, बहुत बड़ा इसके ऊपर इंक्वायरी बैठती भी, बैठनी भी चाहिए। और अभी इन्होंने कुछ रेगुलेशन दे दिए कि जहाँ पर भी दर्शक बैठेंगे, दर्शक जहाँ पर बैठेंगे उनके आगे शीशे लगा दिए जाएं ताकि वो ऐसे आगे से कोई कूद कर ना आ जाए। तो आओ, तो ये इंसिडेंट तब हुआ जब हाउस जीरो आवर चल रहा था, हाउस में जीरो आवर चल रहा था। अब जीरो आवर का मतलब क्या होता है? जीरो वक्त कब होता है? वैसे तो रात को होता है बारह बजे, लेकिन अब बारह बजे तो लोकसभा बैठ नहीं सकती, इसलिए दोपहर को बारह बजे। जब भी लोकसभा या राज्यसभा होती है ठीक बारह बजे जीरो आवर लिया जाता है। अब जीरो आवर क्या होता है? जीरो आवर में वो क्वेश्चन लिए जाते हैं जिसकी आपने पहले इंटीमेशन नहीं दी होती। देखो दो तीन तरह के क्वेश्चन होते हैं, हम बैंक के एसएससी का पेपर कोई भी बच्चे तैयारी करो उसे बता दूं मैं। दो तीन तरह के क्वेश्चन होते हैं हमारे पास, स्टार्ड क्वेश्चन, अनस्टार्ड क्वेश्चन। कुछ सवाल होते हैं जिसके जवाब आपको लिख, लिखती में चाहिए होते हैं, कुछ जवाब होते हैं आपको ऐसे बोल के। मान लीजिए राहुल गांधी को जवाब चाहिए कि नरेंद्र मोदी जी आप बताइए आप क्या कर रहे हैं, आप वाराणसी में आपने क्या क्या किया, तो वो बताएंगे। तो उसके लिए इनको कम से कम दस पंद्रह दिन का नोटिस देना पड़ता है कि नरेंद्र मोदी जी मेरे को इस दिन ये आपके मुंह से आपको जवाब चाहिए। लेकिन जीरो आवर ये है, कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज चली हुई है वो आप यहाँ पर सवाल जवाब कर सकते हैं एक दूसरे से। जीरो आवर एक घंटा। तो आओ इसके बारे बातें पढ़ना होनी चाहिए। तो जीरो आवर ठीक बारह बजे दोपहर को शुरू होता है और जीरो आवर हमारे किसी भी रूल्स ऑफ प्रोसीजर में, किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी मेंशन्ड नहीं है। ये हमने शुरू किया है बस कि यार बात भी ठीक है, अब हर सवाल के लिए हम दस पंद्रह दिन पहले एडवांस में बता दें, हैं दस दिन पहले एडवांस में बता दें कि भैया ये सवाल पूछना है, अब देश में कुछ बड़ा हो गया, हमको अभी सवाल पूछना है, क्या करेंगे, उसके लिए जीरो आवर निकाला था। तो अभी तो बातचीत ही चल रही थी जब इन्होंने कूद फांद कर ये कांड कर दिया बड़ा। और कमाल की बात यह है, दुखद बात यह है, भारत की संसद पर तेरह दिसंबर दो हज़ार एक को, तारीख तेरह दिसंबर ही थी, आतंकवादी हमला हुआ था और इस हमले को पांच सशस्त्र सशस्त्र हमलावरों ने, यानी कि पांच टेररिस्ट ने अटैक किया था, जिसमें छह दिल्ली पुलिस के कर्म, कर्मी, दो पार्लियामेंट्री के सिक्योरिटी सर्विस के और एक गार्डनर, यानी कि छह सात आठ नौ लोग शहीद हुए थे। और ऐसे दिन पर ऐसा हमला होना बहुत ही डरावनी बात है। तो हाँ चलिए अब, अब हम अब करंट अफेयर की ओर आए। तो कहां पर हुआ ये हमला? ये हमला हुआ बेटा लोकसभा के अंदर, है ना, ये हुआ लोकसभा के अंदर। अब नई लोकसभा बनी है, नया पार्लियामेंट बना है, आपको पता है। तो दुनिया का चौथे नंबर का सबसे बड़ा पार्लियामेंट है इनके पास, हमारे पास। तो चौसठ हजार पांच सौ स्क्वायर मीटर में ये फैला हुआ है। यहाँ पर दो सदन है, आपको पता है, एक है लोकसभा जिसके अंदर आठ सौ अठासी सीट्स हैं, दूसरा होता है राज्यसभा जिसके अंदर तीन सौ चौरासी सीट्स हैं। लोकसभा की थीम किसके ऊपर है? इसकी थीम है लोकसभा की थीम है पीकॉक। पीकॉक क्या होता है? मोर। पीकॉक यानी मोर के ऊपर। और राज्यसभा की थीम किस पर है? राज्यसभा की थीम है कमल पर। तो जो हमारा नया पार्लियामेंट बना है ऐसे वाला, इसे किसने बनाया है? ये जो नया पार्लियामेंट है नए वाला, ये किसने बनाया है? कहते सर मिस्त्रियों ने बनाया था। मिस्त्री किसके थे? मिस्त्री थे बेटा टाटा प्रोजेक्ट्स के। मिस्त्री थे किसके? टाटा प्रोजेक्ट्स के। और इन्होंने तो बनाया है, इनको डिजाइन किसने दिया? डिजाइन किसने दिया था? तो डिजाइन वाली कंपनी थी गुजरात की कंपनी जिसका नाम है H C P design, H C P design. और चीफ आर्किटेक्ट कौन है? अब ऐसा तो है नहीं एचसीपी डिजाइन में अगर हजार लोग काम कर रहे हैं, हजार के हजार लग गए कि एक लकीर तू मार, एक लकीर मैं मारता हूं, एक स्केल से तू लो, एक पेन से मैं लूं। तो बिमल पटेल थे यहाँ के चीफ आर्किटेक्ट, ध्यान रखेंगे बिमल पटेल हैं, थे क्या हैं यहाँ के चीफ आर्किटेक्ट। तो ये थोड़ी सी बातें आप ध्यान में रखेंगे नए पार्लियामेंट के बारे में, ठीक है भैया। बड़ी चीज़ है, 100 साल के बाद 1927 में पिछला पार्लियामेंट का उद्घाटन हुआ था और अब 2023 में जाकर भारत का दूसरा ही संसद, दूसरा ही पार्लियामेंट बना है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अटल पेंशन योजना की एनरोलमेंट 6 करोड़ से ऊपर हो चुकी है, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया। तो एक बार पढ़ के देखो अपने आप ही क्या लिखा है। जवानी में कम निवेश से बुढ़ापे से, जवानी में कम निवेश से बुढ़ापे में अधिक लाभ पाएं। आओ पढ़ते हैं क्या चीज है। तो वित्त मंत्रालय यानी कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग, यानी कि निर्मला सीतारमन जी के मंत्रालय के अकॉर्डिंग कहा अटल पेंशन योजना के तहत कुल नामांकन 6 करोड़ को पार कर गया है। और कितना हो चुका है वो? 6 करोड़ उनहत्तर लाख, नहीं सॉरी 6 करोड़ को पार कर गया है इस साल में अकेले। उनहत्तर, उनहत्तर नहीं होता ये, अस्सी, नवासी, नवासी, अस्सी, इस साल में अकेले 79 लाख लोगों ने इस योजना में अपना नाम दिया है। अब पढ़ते हैं अटल पेंशन योजना क्या है। अटल पेंशन योजना एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम है। सोशल सिक्योरिटी स्कीम अपने नागरिकों की हेल्प करने के लिए बेसिकली स्कीम चलाई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। 9 मई 2015 को हमारे प्रधानमंत्री ने कोलकाता से इसे शुरू किया था। इसका मेन मोटिव क्या था कि यार हमारे जो बुजुर्ग हो जाते हैं लोग, उनके पास पैसा आता रहे। अब जो लोग सरकारी नौकरी लगे हुए हैं, आप लोग क्यों कर रहे हैं सरकारी नौकरी? कह रहे सर पेंशन मिलती है। तो पेंशन बंद भी हो गई है, लेकिन फौजी हो गए उनको अभी भी पेंशन मिलती है। तो बेसिकली और कई स्टेट्स में पेंशन फिर से शुरू हो गई है, हिमाचल में फिर से शुरू हो गई है पेंशन। तो एक तरह से पेंशन की चीज़ है कि यार जो नौकरी कर रहा है बंदा उसके पास तो पैसा है जो बेचारा, लेकिन मेहनत मजदूरी वाला है इंसान, उसके पास पैसा कहाँ से आए। तो ओल्ड एज में, बुढ़ापे में उसके लिए सहारा हो जाए। तो क्या जो हमारे भारत के जो गरीब हैं, जो अंडर प्रिविलेज्ड हैं, जिनको वंचित हैं और जो वर्कर्स हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, अनऑर्गेनाइज सेक्टर कौन सा, जो मेहनत मजदूरी वाले होते हैं, उनके लिए ये वाली स्कीम चलाई गई थी। पढ़ते हैं आओ। तो इसके तहत जो भी सब्सक्राइबर होगा, यानी कि जो भी अपना नाम यहां पर देगा, जो एलिजिबल होगा, उसे तीन तरह के बेनिफिट्स मिलेंगे। कैसे? उसको हजार रुपए से पांच हजार रुपए तक की पेंशन मिलेगी, डिपेंडिंग ऑन आपने अपनी जवानी में कितने कितने यहां पर पैसे डाले हैं। कब से? साठ साल के बाद से, डिपेंडिंग ऑन आपने कितने कितने पैसे यहां पर डाले हैं और based on the age of joining the scheme. आप अगर पच्चीस साल में ज्वाइन कर रहे हैं, आप तीस साल में ज्वाइन कर रहे हैं, आप पैंतीस साल में ज्वाइन कर रहे हैं, उस हिसाब से आपकी पेंशन को कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, तो the same pension would be paid. मान लीजिए किसी कारण से जो भी सब्सक्राइबर था, उपभोक्ता, उसकी मौत हो जाती है, तो उसकी स्पाउस को, उसकी घरवाली को, उसके घरवाले को पैसे दिए जाएंगे। और मान लीजिए उसके घरवाली या घरवाला वो भी मर जाता है, तो एक नॉमिनी का पता है ना आपको, नॉमिनी होता है। आपका अगर बैंक अकाउंट है तो आपका भी कोई नॉमिनी होगा, तो वो नॉमिनी को दे दिया जाएगा जो भी उसका पैसा होगा। तो ये ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर में जनरली क्वेश्चन हमारे पास यही बनते हैं कि ये कहां से लॉन्च की गई थी। नौ मई दो हज़ार पंद्रह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोलकाता से लॉन्च की थी। हजार रुपए से पांच हजार रुपए तक की पेंशन दी जाएगी और after sixty years, after you turn sixty, उसके बाद ये पेंशन दी जाएगी। जो मेजर क्वेश्चन बनते हैं ये हैं, ठीक है। और पैसे की बात हो रही है तो कौन सी अपनी आ, मंत्रालय होगा, दो मंत्रालय आ जाएंगे। एक तो फाइनेंस मिनिस्टर देखो हर जगह होता ही होता है, सीधी सी बात है। दूसरा सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट, तभी मैंने मेंशन नहीं किया है। जब एक मंत्रालय करता है तब जनरली अपने पास क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। बाकी से और बढ़िया सा क्या क्वेश्चन बन सकता है जहरीला सा, वो आज शाम को पीपीटी बनाऊंगा, इस पर बहुत सुंदर सा क्वेश्चन आपके लिए तैयार करके ले आऊंगा। इसी बात पर वीडियो को लाइक भी कर दो यार। <laughs> चलो, तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने उद्घाटन किया ग्लोबल पार्टनरशिप का on AI summit in New Delhi. ये एक्चुअली शुरू होकर खत्म भी हो चुका है। चौदह दिसंबर को मोदी जी आए थे बाद में यहाँ पर, मोदी जी एक्चुअली कल ही आए थे चौदह दिसंबर को, मतलब सॉरी तेरह दिसंबर को आए थे। तो आज है यहाँ पर आखिरी दिन है इसका, आए पढ़े इसके बारे। तो एक बहुत ही बड़ी गैदरिंग थी यहाँ पर। मोदी जी ने global partnership on artificial intelligence summit, इसको कहा जाता है जी पे समिट, जी पे समिट कहा जा रहा है इसको। Global global partnership on artificial intelligence summit कहां पर हुआ ये? भारत मंडपम नई दिल्ली, जहां पर जी ट्वेंटी हुआ था, याद है ना, जिसके आगे सबसे बड़ी दुनिया की नटराज की मूर्ति है, अट्ठाईस फीट ऊंची मूर्ति है, वहीं पर हुआ ये global partnership on artificial intelligence summit. अब यहां पर क्या बातें की है कि यार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खतरनाक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हमको साथ में मिलकर डेवलप करना चाहिए, हमको बचना चाहिए, कुछ गड़बड़ ना हो जाए, गलत हाथों में ना पड़ जाए, मेरी और जॉर्जिया मेलोनी की कोई गाने की वीडियो ना लॉन्च कर दे जो कि इंस्टाग्राम पे चल ही रहा है। हैशटैग मेलोडी तो मजाक में बनाया था, लेकिन महिला ने तो हैशटैग ट्विटर पर भी डाल दिया। तो <laughs> सब किससे हो रहा है? एआई से तो हो रहा है। पिछले साल क्यों नहीं कभी मोदी जी गाना गाते हुए दिखे? गाना कौन सा है? हाँ, दिल विच तेरे लई टाइम कढ के एक बारी मिलन, है ना, सुना है मोदी जी की आवाज में? भाई रोनाल्डो और मोदी जी बात कर रहे हैं, अरे मोदी जी बात तो सुनिए। हाँ रोनाल्डो भाई, मोदी जी मेरे पास वर्ल्ड कप नहीं है, अभी रुको रोनाल्डो भाई। अरे मेसी, अरे हाँ मोदी जी मुझे वर्ल्ड कप चाहिए तुम्हारा। क्यों मोदी जी, अबे दे तू, ये लो रोनाल्डो, मोदी जी आपसे अच्छा कोई नहीं। अब ये सब ये क्या चल रहा है ये सब? <laughs> एआई तो कर रहा है काम, और कौन कर रहा है? तो वही <laughs> बातें हैं कि यार बचो, जितना बच सकते हो बचो। डीप फेक कितना ज्यादा आने लगा है। वो बेचारी रश्मिका मंदाना की क्या वीडियो से क्या बनी हुई है, रश्मिका मंदाना है ही भी नहीं कहीं। तो इसे क्या कहा जा रहा है, सारा एआई का कांड है करा हुआ है। तो यहाँ पर 28 देश और यूरोपियन यूनियन के लोग आए थे, यानी कि टोटल 29 पार्टीज थी, और इन्होंने न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन को अडॉप्ट किया। क्या किया इन्होंने? न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन को यहां पर अडॉप्ट किया। कहां पर? Global partnership on artificial intelligence के, जैसे मैंने बोला इसको जी पे पढ़ा जाएगा, और इंडिया इसको होस्ट कर रहा है समिट को, और जी पे ग्रुपिंग को अगले साल हम चेयरमैन भी करेंगे। अभी तो सिर्फ एक समिट है, अगले साल जी पे की चेयरमैन भी हम करेंगे। ठीक है, आओ तो दिल्ली डिक्लेरेशन में क्या है कि सभी कंट्रीज और ये यूरोपियन यूनियन है साथ में घूमेंगे। कंसर्न्स हैं जो भी मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन, शुरुआत ही इससे हुई है कि यार डीप फेक में ऐसा ना होना यार। अभी तो चलो मजाक की बात चल रही है, मान लो कोई डीप फेक बना दे मोदी जी का कि आज पाकिस्तान पर मैं हमला कर रहा हूं और युद्ध छिड़ जाए। जो बिडेन के कोई डीप फेक बना दे कि आज मैंने चाइना के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब फेंक देना है, क्या पता लग रहा है? इतने में आप क्लियर करोगे बातों को, इतने में तो क्या से क्या हो जाएगा यार कि हम नहीं थे, ये डीप फेक था, क्या से क्या हो जाएगा। मोदी जी वाली बात वैसे कॉमेडी थी। मोदी जी कहते मैंने वीडियो देखी, मैं नाच रहा हूँ, मैं तो नाच ही नहीं रहा था। तो फिर बाद में पता लगा वो मोदी जी का एक हम शक्ल था, वो असली में नाच रहा था। कह रहा लेकिन मैंने तो बोला ही नहीं डीप फेक, आप लोगों ने फैला दिया डीप फेक कर करके, और ये मोदी जी तक वीडियो चली गई। तो यही है, शुरुआत वही की है। अनएम्प्लॉयमेंट को कैसे रोका जाए, ट्रांसपेरेंसी लाएंगे, फेयरनेस लाएंगे, ये सभी चीज़ों को बचा के रखना है तो हमको साथ में काम करना पड़ेगा। अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अच्छा है अच्छे हाथों में, तो बुरे हाथों में उतना ही खतरनाक भी है। तो अब जीपे के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। इससे पिछली जो बैठक है ये जापान में हुई थी, और अब किसके पास होगी बैठक? अब भारत में होगी बैठक। आओ तो जीपे, जीपे एक ग्रुपिंग है कंट्रीज की, नॉर्थ और साउथ अमेरिका की, यूरोप की और ईस्ट एशिया की, जो कहते हैं कि एआई के यूज में हम साथ में चलेंगे, मिलकर डेवलप करेंगे, मिलकर इसको तैनात यानी कि इंस्टॉल करेंगे और मिलकर इसको हम यूज करेंगे। जीपे और कितने मेंबर्स हैं? 28 कंट्रीज और एक यूरोपियन यूनियन, टोटल यानी कि 29। आओ तो पार्टनरशिप को पहली बार प्रपोजल दिया था कनाडा और फ्रांस ने जब 2018 में फोर्टी फोर्थ जी सेवन की बैठक हुई थी कनाडा में।
जी सेवन आपको पता है, मैंने आपको बताया था, आपकी गर्लफ्रेंड है, वो फिटनेस फ्रीक है, जूस पीती है, juice girlfriend, Japan, USA, Italy, Canada, England, Germany और फ्रांस। तो जी सेवन की बैठक हुई थी 2018 में कनाडा में, तो वहाँ पर इन्होंने बोला था कि भैया ऐसा कुछ बनाते हैं, global partnership on artificial intelligence, और फिर दो सालों बाद 2020 में इसको लॉन्च कर दिया गया। अब ये चीज पढ़ो, इसको होस्ट कौन करता है? Organisation for economic cooperation and development, full form से ही क्लियर है, organisation for economic cooperation and development. ये एक देशों की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिनका काम यही है कि हम बिजनेस कैसे करें बढ़िया, बल-, बल्कि धंधा कैसे करना है, पैसा कैसे लाना है, इनका काम ही ये है OECD का। तो जीपे को होस्ट कौन करता है? OECD होस्ट करता है। शुरुआत कब हुई? 2020 में हुई है। आइडिया कब दिया था? 2018 में कनाडा में। नेक्स्ट, तो ये देखो भाई, it officially launched in June, on June 15 2020 में हुआ लॉन्च, बहुत बढ़िया। और सिंस नवंबर 2022 इसमें मेंबर्स कितने हैं? 29। वो हमने पढ़ भी लिया कि 28 कंट्रीज हैं और एक क्या है, यूरोपियन यूनियन है हमारे पास। चलो अब OECD क्या है जो इसे होस्ट करता है, मैंने आपको बताया इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें 38 लोग हैं जिनका काम क्या है कि धंधा कैसे करना है, पैसा कैसे लाना है, इकोनॉमिक कैसे इकोनॉमिकली कैसे प्रोग्रेस करें और वर्ल्ड में ट्रेड कैसे करें, ये है। ये कब बनी? 1961 में। फ्रांस हेडक्वार्टर और सेक्रेटरी जनरल हो जाता है माथियास कॉरमैन। ये हैं चीजें जो आपको ध्यान में रखनी है। इंडिया के पास 2024 की प्रधानगी है, अध्यक्षता है। इससे पहले किसके पास थी? जापान के पास। पहली बार 2020 में हुआ। डन डील है। 20, 21, 22, 23, चौथी बार हो रहा है अभी। समझ आया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बेहतरीन। चलिए अगला चलते हैं। लो भैया वर्ल्ड news की ओर रुख करते हैं, थोड़ा ही पढ़ेंगे, 48 मिनट हो चुके हैं, पुरानी रिवीजन भी कर ली है हमको। चलिए, ये तो हमने कर नहीं लिया था यार, ये यार गाइस कर लिया था हमने कल। पोलैंड का नए मुख्यमंत्री बने थे डोनाल्ड टस्क, इनका जो जिनको रिप्लेस किया, बड़ा अजीब सा नाम है उसका, मात्यूस मोरावेकी, आई थिंक कर लिया था हमने, है ना, ये फिर से आ गया ऐसी। तो एनीवे कोई बात नहीं। चलो डोनाल्ड, डोनाल्ड टस्क बन चुके हैं पोलैंड के नए प्राइम मिनिस्टर, रिप्लेस किया है मात्यूस मोराविकी को। और पोलैंड कुछ यहाँ पड़ता है यूरोप में, इसके साथ बड़ी खतरनाक सी कंट्रीज लगी हुई हैं। ये है यूक्रेन, ये है बेलारूस, यहाँ पर आपके बाल्टिक सी के पास ये पड़ जाता है फिनलैंड, और ये है रशिया। तो इसके बारे में बातें, डोनाल्ड टस्क प्रेसिडेंट है आंद्रेज दुदा, डूडा या दूदा नहीं डूडा, कैपिटल हो जाती है इनकी वॉरसॉ और इसकी करेंसी हो जाती है पॉलिश ज़्लॉटी। चलिए अगला कुछ अच्छा सा पढ़ते हैं, रुको जरा, एक आधा करंट फिर और करना है, कुछ बढ़िया सा पढ़ते हैं, मजा आना चाहिए।
हम्म हम्म नशों की बात करते हैं ना। चलो, तो आजकल गानों में भी आपको पता है नशे तो, नशों के बिना तो गाना ही नहीं पूरा होता। तो यह है बेटा अफीम। अफीम पता है आपको? अफीम मतलब ओपियम। तो ऐसा कुछ पौधा होता है उसका, ऐसे लोग ऐसे खा भी लेते हैं इसको। तो म्यांमार दुनिया का सबसे बड़ा अफीम का बनाने वाला देश है। साउथ ईस्ट एशिया में ओपियम सर्वे किया गया है उसके तहत। कमाल की बात है ना, म्यांमार दुनिया का सबसे बड़ा ओपियम प्रोड्यूसिंग देश है। सबसे ज्यादा ओपियम साउथ ईस्ट एशिया में यहीं पर बनाया जाता है। तो आओ पढ़े। तो यूनाइटेड नेशन का office on drugs and crime है जो, इसने साउथ ईस्ट एशिया की ओपियम सर्वे की इन्होंने लिस्ट निकाली और उसमें पता लगा कि म्यांमार है दुनिया का सबसे बड़ा अफीम बनाने वाली कंट्री। सबसे ज्यादा अफीम यहां पर उगाया जाता है। पौधे ही तो हैं, पौधे ही, अब यार तंबाकू हो गया, आ, वो क्या होता है, वो गांजा हो गया है ना, वीड होगी जो लोग स्मोक करते हैं, मैरुआना हो गया, क्या होता है वो पौधों से ही तो आता है। कहने को तो कहें हर्बल चीजें हैं ये <laughs> लेकिन है तो नशे और खतरनाक नशे। तो देखिए, तो इन्होंने बताया कि 2022 से 23 तक एक साल में म्यांमार में 18% इंक्रीज हो गए, यानी कि 1,16,000 एकड़ की लैंड एक्स्ट्रा यूज होने लगी है इसको उगाने के लिए, ओपियम को यानी कि अफीम को उगाने के लिए। और पिछले साल तक अफगानिस्तान के पास ये टाइटल हुआ था, लेकिन जब से तालिबान वहां पर आया है वहां पर ओपियम की खेती में गिरावट हुई है, और छोटी मोटी गिरावट भी नहीं, पिचानवे परसेंट तक की गिरावट हुई है जब से तालिबान ने टेक ओवर किया है। टर्न्स आउट सब कुछ बुरा नहीं कर रहा तालिबान, है ना, सीधी सी बात है यार, गुड यार। तो म्यांमार की हालत बहुत बुरी है। म्यांमार में इस वक्त डेमोक्रेसी नहीं है। म्यांमार में वहां की फौज ने टेक ओवर कर लिया था, तो अभी भी वही चला हुआ है, दो साल हो चुके हैं इस बात को। तो म्यांमार के प्रेसिडेंट कौन है? मिंट स्वे एक्टिंग है। इनके प्राइम मिनिस्टर हैं मिन होंग हलाइंग, कैपिटल नाइपीडॉ, और इनकी करेंसी हो जाती है म्यांमार क्वात, म्यांमार क्यात। इसको रखेंगे हम ध्यान में। ये लास्ट करते हैं आज का। तो जैसे कि हम बात करी थी, आपको याद होगा थोड़े टाइम पहले की यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल कौन है, हमने बताया था कि एंटोनियो गुटेरेस हैं, राइट, अभी के, और वो कहां से हैं? पोर्चुगल से हैं। उसी तरह साउथ कोरिया के जो हमारे फॉर्मर यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल थे, जिनका नाम है बैन की मून, इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया है at the power of one award ceremony. ठीक है, ध्यान रखेंगे, Ban Ki Moon he is from South Korea. ये पहले यूनाइटेड नेशन के प्रधान रह चुके हैं, अध्यक्ष रह चुके हैं, इनको पावर ऑफ वन अवार्ड दिया है। आओ पढ़ते हैं। तो यूएसए में फॉर्मर यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल बैन की मून को ऑनर किया गया लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के साथ। कहां पर? Power of one award ceremony में, जो ऑर्गेनाइज करवाया था दिवाली फाउंडेशन यूएसए ने। बहुत ही बढ़िया।
तो अवार्ड दिए जाए सेल्फलेस इंडिविजुअल्स को, हिंदी में पढ़ेंगे अच्छा लगेगा। यह पुरस्कार निस्वार्थ व्यक्तियों को, यानी कि अपना कोई स्वार्थ के बिना वाले सभी के लिए एक शांतिपूर्ण और सुरक्षित दुनिया बनाने में उनकी मदद के लिए दिया जाता है। इनको ये जो अवार्ड है इसको ऑस्कर्स ऑफ डिप्लोमेसी भी कहा जाता है। कूटनीति जो होती है उसके ऑस्कर्स भी इनको कहा जाता है। अब ऑस्कर तो हमको पता है नहीं मिलते कूटनीति में, वो तो पिक्चरों के लिए मिलते हैं, ये कहा जाता है। इनको अकेले नहीं मिला, इनके साथ तीन लोग और थे। कह रहे former permanent representative of Bosnia and Herzegovina to the UN, जिनका नाम है एम्बेसडर मिर्सादा कोलाकोचिक, कोलिव, तो राजदूत मिर्सादा कोलाकोविक। क्वेश्चन, इंडिया की permanent representative to United Nation कौन है? जैसे कि बोस्निया और हर्जेगोविना की है ये, इंडिया का कौन है? तो इंडिया की permanent representative to the United Nations है रुचिरा कंबोज। ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। कौन है? Ruchira Kamboj is India's permanent representative to United Nations. अगला, former permanent representative of South Korea to United Nation, वो भी किम सूक। और तीसरे पर आते हैं सेवेंटी सेकेंड यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट, यूरोपियन यूनियन के स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव फॉर भारत। वो बहुत बड़ा हो गया यार, तो पढ़ा भी नहीं जा रहा मुझसे, तो लाइट आ रही है। Seventy second United Nation General Assembly के प्रेसिडेंट, यूरोपियन यूनियन के special representative for the Belgrade Pristina dialogue Miroslav Lajcak. My God, मैं भी डर गया। देखो डर, आप, आप ही नहीं डरे, मैं भी डर गया, बहुत सारा हो गया ये, इतनी बदतमीजी नहीं चलेगी, है ना। चलिए एनीवे, मेरे को अब सर्किट जनरल असेंबली से याद आया, इस वक्त कौन सी जनरल असेंबली चल रही है? इस वक्त चल रही है सेवेंटी एट्थ यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली। इसके जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है डेनिस फ्रांसिस। आप सभी से क्वेश्चन है, ये कौन सी कंट्री से हैं? आप सभी से क्वेश्चन है, ये कौन सी कंट्री से हैं? फटाफट बताओ। चलो इसको क्वेश्चन ऑफ द डे कर देते हैं। It is the question of the day. ये क्वेश्चन ऑफ द डे है। क्लास खत्म होने के बाद जब वहां पर कमेंट शो होने लगेंगे, वहां पर आपको बताना है कि 78 जनरल असेंबली के जो प्रेसिडेंट हैं Dennis Francis, he is from which country. वो तो मेरे को देख ही लिया, किसी को भी नहीं पता। गूगल करना, लेकिन याद करना, फिर लिखना, ठीक है। चलिए अब हम कर लेते हैं परसों के Current Affairs की रिवीजन वन लाइनर की फॉर्म में। चलिए, पहला, दुबई ने उद्घाटन किया दुनिया का सबसे बड़ा कंसंट्रेटेड सोलर पावर प्रोजेक्ट। हमने पढ़ा था क्या, यहां पर दुनिया का सबसे बड़ा सोलर टावर भी लगा है जो कि दो सौ तिरसठ पॉइंट वन टू सिक्स मीटर ऊंचा है और 5907 मेगावाट आवर की कैपेसिटी है इसकी। वेरी इंपॉर्टेंट यहां पर, क्योंकि कॉप 28 हो रहा था। अगला, और दुबई में ही वर्ल्ड रेडियो कम्युनिकेशन कॉन्फ्रेंस हो रही थी और इन्होंने यूएई के ही मोहम्मद अल रामसी को अपना चेयरमैन नियुक्त किया है। ये कॉन्फ्रेंस कौन करवाता है? इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन करवाता है। नेक्स्ट, शीतल देवी जो कि जम्मू कश्मीर से हैं, इन्हें बेस्ट यंग एथलीट का अवार्ड दिया गया रियाद सऊदी अरेबिया में। बेस्ट फीमेल एथलीट बनी है उज़्बेकिस्तान की असीला जो कि एक लॉन्ग जंपर है। बेस्ट एथलीट बने हैं पेंग जेंग चाइना के जो कि एक स्कीइंग करने वाले स्कीयर हैं। और बेस्ट टीम की बात करें तो ईरान की, अ, व्हीलचेयर बास्केटबॉल टीम को। अगला, टाइम मैगजीन ने लायनल मेसी को, अ, एथलीट ऑफ द ईयर चुना है। ये अर्जेंटीना से हैं लेकिन खेलते यूनाइटेड स्टेट्स के एक क्लब से हैं, इंटर मियामी से खेलते हैं। अगला, मोहन यादव नए मुख्यमंत्री बन चुके हैं शिवराज सिंह चौहान को रिप्लेस करके। और एक एक्टिविस्ट हैं निखिल डे, इनको एंटी करप्शन चैंपियन चुना गया है बाय यूएस का स्टेट डिपार्टमेंट। इंडिया ने एक मिलियन डॉलर की, अ, हेल्प अनाउंस की है पपुआ न्यू गिनी के लिए, क्योंकि वहां पर एक ज्वालामुखी फट गया है माउंट उलावुन नाम का। और मैत्री दिवस मनाया जाता है 6 दिसंबर को, वो मनाया गया था क्योंकि इंडिया ने हेल्प की थी। अगर इंडिया ना होता तो आज बांग्लादेश बांग्लादेश ना होता, वो पाकिस्तान ही होता। और पार्लियामेंट ने बहुत ही बड़ा J and K reservation and reorganisation bill pass किया था। पहले 83 विधानसभा सीट्स थी, अब 90 हो चुकी हैं। उसमें से 2 सीट्स जो वहां का लेफ्टिनेंट गवर्नर होगा यानी कि मनोज सिन्हा माइग्रेंट्स के लिए नॉमिनेट कर सकते हैं, ये हमने पढ़ा था। तो भैया ये था बेटा आज का कच्चा चिट्ठा। तो आपको क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है, 78 यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के जो अध्यक्ष हैं डेनिस फ्रांसिस हैं, वो कहाँ से हैं, कमेंट्स में बताना है। और जो बच्चे SBI क्लर्क की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको मैं दोबारा बोलूंगा, बहुत ही अच्छा मौका। लास्ट का डे यार बहुत मैटर करते हैं। आपने पिछले 3 महीने क्या पढ़ा वो मैटर नहीं करता, आपने अभी आगे क्या करेंगे वो बहुत ही ज्यादा मैटर करेगा, क्योंकि पेपर जैसे जैसे नज़दीक आता है ना हमारी एंग्जाइटी बढ़ती रहती है, हम कांपने लगते हैं, हमारा दिमाग बहुत कंफ्यूज हो जाता है, यार ये ना रह जाए वो ना रह जाए, हाय मैं क्या करूं, हाय मैं क्या करूं। उस हाय हाय से बचने के लिए ये आपके लिए फास्ट ट्रैक रिवीजन बैच है जो कि कल से शुरू हो रहा है। 3 से 4 अंग्रेजी क्लास, 4:30 5:30 रीजनिंग और 7 से 8 मैथ की क्लास होगी। और ये बैच आपको केवल वाई थ्री एट थ्री लगाकर केवल 1100 का पड़ जाएगा। ये रहा पूरा टाइम टेबल आपके सामने। 15 दिसंबर से क्लास यानी कि परसों से इनइक्वालिटीज ये पूरा आपका जा रहा है जनवरी 2 तक रीजनिंग का। उसी तरह ये मैथ्स का आपका 15 दिसंबर से सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन, और फिर ये हो जाती है आपकी इंग्लिश की क्लास यानी कि दिसंबर 15 से। इसमें आपको टॉपिक वाइज नहीं कराया, इसमें आपको एक्सपेक्टेड पेपर करवाया जा रहा है कि आपका हर एक टॉपिक, हर एक आपका जो कॉन्सेप्ट है उसको हम बढ़िया तरीके से रिवाइज कर दें। तो अगर आप करना चाहते हैं तैयारी, अब बहुत ही बढ़िया मौका है इसमें एनरोल करने का। एनरोल कैसे कर सकते हैं इसका लिंक मैं वीडियो को कमेंट सेक्शन में लगा दूंगा, लेकिन फिर भी आप कै-, अगर आप खुद करना चाहें तो आप कैसे करेंगे। पहले आपको ओपन करना है बेटा अड्डा twenty four seven dot com, app हो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की तो क्या बात है। उसके बाद ऑल कोर्सेज में जाकर बैंकिंग में SBI क्लर्क पर तै-, क्लिक करेंगे और आगे ही आपको पढ़ा मिल जाएगा। ये रहा यहां पर रेट कभी 5000 दिखाया, कभी 1250। डरना नहीं है, घबराना नहीं है। बाय नाउ पर क्लिक करना है, कूपन कोड भरना है वाई थ्री एट थ्री, वाई तीन सौ तिरासी, और ये पड़ जाएगा आपको वेबसाइट पर 1150 का। हमको लेकिन 1100 का लेना है और सस्ता कर देना है। फिर क्या करेंगे, मैंने क्या बोला था, अड्डा 24/7 की ऐप में, क्योंकि वहां पर वाई थ्री एट थ्री के साथ आपको कॉइन्स यानी सिक्के भी मिलते हैं और ये चीज आपको पड़ जाएगी केवल 1100 की। आपको किसी भी तरह की कंफ्यूजन है, इस क्लास की पीडीएफ कहां मिलेगी, इससे आपको रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कुछ भी आपको क्वेश्चन है मेरे से आप पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल बता देता हूं आपको, Current Affairs बाय गगन, ये सर्च कर लीजिएगा आप, Current Affairs बाय गगन। किसी भी तरह का डाउट कुछ भी आप यहां पर मुझसे पूछ सकते हैं। सभी बच्चे यहां पर जुड़ जाएं और बाकी मिलते हैं कल सुबह 6:45 ए एम पर एक बार फिर से एक तड़कते भड़कते सेशन के साथ। दोबारा बोलूंगा, SBI क्लर्क मौका मत गंवाना, एक साल पर बात चली जाएगी। फिर ये ना हो जिंदगी में यार काश कर ही लेते, काश कर ही लेते, क्योंकि काश एक ऐसी चीज है यार जो जिंदगी में ना आपको झकझोर के रख देती है, क्योंकि ये काश का मतलब है आपने करा ही नहीं। तो इसको देखना, अगर तैयारी बहुत ही बढ़िया करनी है, कुछ भी एक भी कोना नहीं छोड़ना, तो ये आपके लिए स्पेशल बैच है। ध्यान रखेंगे, वाई थ्री एट थ्री लिंक मैं कमेंट्स में लगा दूंगा। All the best guys, take care and bye bye.